कोश्चन ने पिछले दिना दे कैन अने वन तेल वेडर दा वेकंट सीटस फ़ेकंड कांसलिंग विल बी अगॉड़िंग तो केटगरी और वेकंड सीटस विल बी फाइल विदाउट केटगरी मैं पिछले वीडियो विचे इस दा उस्ता दे आया हां केटगरी दे अनुसार युनिवस्टी ज़रूर कहेगी के नौम्स नूँ फॉलो किता जाए जेदे विचे मैरिट और यह जो रूल्स ने कैरिक्ट कैटगरी बगारा दे ओ जो जोड़े ने फॉलो किते जान देने पर जेकर कैटगरी मानलो कोई बीसी कैटगरी है ओस विच ओ बच्चा सस्ती दी सीट है और एस सीट खाली रह जान देने दो मान लो अना ते फिर ओ किसे होर कैटगरी नो जे खाली रह जान देने फॉर एक्जमपल जर्नल नों पर देती है, जदो जॉब हुन दी है ताँ वो जन्रल नों नहीं जांदी, वो बैकलोग से चल जांदी, अगली वरी एड़र्टाइज हुन दी है, लेकिन यह थे क्योंकि एंटरस्ट है, शिफ्ट हो जान दी है हां और तो अनों वो मिल जांद दूश्रा कि एसनों अकसर किया के जाला डी रिजर्वेशन क्या जानदा है कि एप बचियां सी अंग और थे बेशक सब्सक्राइशन मिल जाएगी दबेस्ट प्लीज रिक्वेस्ट है कि एक वीडियो अडिशनल पिपर अनुल थे मैं बना देना हां में थोड़ी जी कन्फूजन है मैं बनाद जरूर दिनना हां कोई क्कॉर्मेंट पितल नहीं है कोई नंदर पिस है रौ फुर्णाद में उन्यवेस्ट्री चंडिगर्ण है जो फास्ट विकांस्लिंग और अट संबर हैं कोई धुर्ट्ट कांस्लिंग डेट नो ओ रिफंड ले सकते हैं कॉलेज तो जहां फिर पहला वी ले सकते हैं मतलब वो ले सकते हैं रिफंड करा सकते हैं तो उस तोड़ा हक है ओ एक जार यूजी सी रूल गाइडलाइन मताबक कटे जानदा है और कुछ नहीं है यहाँ नहीं है, अगर किसे कॉलेज फिल किता है तो फिर उसनो कॉलेज पसंद नहीं आना तो फिर्स से कॉलेंट कर सकता है हां जी उत्ते वी कंटीन्यू कर सकता है पर तुसी यह दसना चाहिदा है कि वह एड़ेड है गौवर्मेंट है केड़ा है है तो डिपेंड करता तेना दी नेचर वक्री है और अधर्वाइस थे थर्ड कॉंसलिंग ची तुसी तीजे कॉलज भी जा सकते हो मतलब तो डिली पसे हो थे चक्कर माने हैं दुनिया जो कोई चक्कर मारन तो मिंता तरले करन तो बिना 98 परसेंट लोग काने पैसा नहीं वापस देना इस अच्छा है सब्सक्राइब कर वाली है मैं नार में एकनोमिस करना चांद नहीं हां डिस्टेंस पंजाबी उनिवस्टी तो बहुत इमें रिक्वेस्ट पादिती है आंसर नहीं आया कि तुसी की बियाट गुर्णानक तो और जड़े डिस्टेंस तो पंजाबी तो एक पासे जी एंड U है एक पहसे P भी आई है वह एद्धर ओपन शब्चाबद नहीं है अगर ओपन शब्चाबत है तो उसी कडियो एकनोम उपन युनिवस्टी तो छिट इसंस अन्दा है उस्टेंस मैं तोनों जवाब दे दियांगा नेक्स्ट है सिर मेरा टाइम टेबल आ गया है और उसमें पेपर दे रखेने पेपर मैं अभी फिल नहीं किये क्या हमें चूस करना है मुझे बात नहीं समझाई वेरी सौरी सर तोड़ पुछना है के थर्ड कॉंसलिंग कदोत तक होवेगी में नहीं सबसक्रान थे विच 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 कल आजानी है अठ तरीक नूँ आज आए ना अज में नहीं है 7 तरीक को आज आजना है आच तो समझ लो नौ तो शुरू है नहीं एक तटारा वर सौरी दो दिन reporting मिल नहीं तो ओ ठीक है रिपोर्टिंग मिलना तो बाद मैं वीड स्यलद कोन सब्सक्राइब देखो सीट लॉट हुं दिया नहीं हुं दिया थर्ड कॉंसलिंग जाके रामन ले सक देखो सर मेरा फार्स्ट थे सेकंड कॉंसलिंग विच नेम आया से मेरे रपीटर है सर एटी एंट्रेस्ट ले हुन फॉर्म फिल हो सक देने हजे कुछ भी शुरू नहीं होया एटी दा डॉंट वरी नेक्स्ट है ए तो सारे ने अदे आपक दिवस्दियां मवारकां दिती हैं मैं थोडियां सची अंगलां करता हैं हो सची अंगलां इस पर नहीं कर चका पर दिन में आए जांदे हैं जदो कोई किसे चीजनों वहर उपर चकना हुए अद्यापक नों पर चकना जानने हैं सो मेरे ख्याल विच दिखो के तह अद आपक विच्च जिस्तो तुसी पुझ सुरू तो शुरु तो स्कूल तो लेकर हुझ तक स равно यादकरो जिस्तो सब जांदा सिंख्या हुए और वसदे लिए उसदे लिए उस अदियापक लिए द शुक्रिया करें लिए अपने कमरे व अस प्रिया आपको साइंस मिल गया है तो यह आपको मुझे थोड़ा सा डिसकस्त करना पड़ेगा आपने ग्रैजुएशन में साइंस के कौन से दो सब्जट्ट पड़े हुए हैं इसे honors वाले जो हैं, वो science के लिए eligible हैं government job में, पिछली में, आगे क्या होता है मुझे नहीं पता, most probably यही रहेगा, तो उसके मताबक यह आप eligible यहां भी हो गए और science, life science को कि यह बनता है, MSE की है, तो आपका यहां PGT बन गया, और यह TGT बन गया, ठीक है बिलकुल, उसके मता आपक, जो अभी तक norms चल रहे हैं, अगर change नहीं होते तो, I have done graduation medical with subject chemistry 3 year, zoology, very good, ऐसे बताना है, biotechnology 3 year and master in micro, biotechnology preference of government job, please reply sir, which subject combination is good for me, आपके लिए, जो है, master अपने की है, यह रहा, chemistry है, तो master, आप किस के लिए होना चाहते हो, TGT, PGT नहीं लिखा है अपने कुछ, अगर TGT के लिए जाते हो, तो teaching of science, pedagogy of science आप लोगे, फिर PGT के लिए eligible नहीं हो, हाँ, साथ में science क्योंकि आपने 3 पड़ी हुई है, that is why our chemistry आपको PGT, physical science की तरफ लेके जा सकती है, अब आपने यह सोचना है कि आपने MSC कौन सी करनी है, अगर MSC, zoology जाए इस field में करनी है, तो minor subject, life science लोगे आप, अगर आपने chemistry, physics की करनी है MSC, तो आप physical science minor लोगे, आपका subject का बना, science और physical science, वैसे आपका ज्यादा बन रहा है, जो काव यहां से जो दिखाई दे रहा है, science and life science, तो आप दो government job के लिए eligible हो, science से आप TGT, master grader के लिए eligible हो, और life science के लिए PGT के लिए जहां यह लेते हो, यह depend करेगा, कि आपने MSC कौन सी करनी है, तो वो information यहां miss है, जो भी आप करना चाहते हो, उसके मताबग आप चूज कर सकते हो, सर बियर्ड में math science combination से PGT physics eligibility होगी, यहां फिर TGT की होगी, दिखें, अगर आप science लेते हो, तो सिर्फ TGT, PGT, PGT नहीं होगी, तो maths है, maths से आपकी TGT भी होगी, अगर आपने MSC maths कर ली है, तो साथ में PGT भी होगी, maths का ज्यादा फाइदा है, क्योंकि additional integrator subject नहीं है, यह integrator subject है, यह दो sciences आपको पढ़ी होई होनी चाहिए, और PGT के लिए, जो है, master degree, अच्छा आपने कहा है, कि मैं MSC physics की है, तो physical science लेना ज़रूरी है, yes, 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 अगर आप physical science लेते हो, तो आप TGT के लिए eligible नहीं होगी, आपको चूज करना होगा कि मैंने science TGT के लिए जाना है, जहां physical science PGT के लिए जाना है, तो अगर आप बहुत competent feel करते हो, तो naturally फिर आप जा सकते हो PGT के लिए, क्योंकि उसमें jobs कम बहुत कम, जा नहीं बहुत देर की आई होई हैं, अभी तक मैंने कोई analysis नहीं किया, बता दूँगा, तो PGT के लिए maths, science बे, PGT, physics और TGT दोनों ये क्या कह रहे हैं आगे, इनको उड़ा के देखता हूँ, साथ में ये रहा, हाँ, ये, दोनों के eligibility बन जाएगी, please guide sir, मेरा graduation physics, chemistry and maths है, तो यार आपका physics, chemistry, math है, ये math बन गया, ये science बन गया, आप दोनों TGT के लिए, TGT के लिए ज्यादा थोड़ा फाइदा इसलिए है, कि number of post आती है, इनका पता नहीं कब आए, कितनी आए, हो भी सकता है, आजाए, आप ये देखो कि number of students है, जो government school में science students की strength कितनी है, उसके मताबख हो सकता है, अच्छा, अब आप चाहते क्यों हो, कि आप science के लिए जाना, math, science से भी PGT, physics और TGT दोनों के लिए नहीं, आप science से सिर्फ TGT के लिए ही eligible हो गए, ये बात पक्की हो गई है, तो आपको ये चूज करना होगा, कि आपने किदर जाना है, आइधर science TGT और physics से PGT, और इसके बाद आपने, मेरे ख़ले हैं, MSE की होई है, MSE physics की है, हाँ, physical science फिर आप ले सकते हो, आपको चूज करना है, लेकिन दोनों अलग लग है, हाँ, नेक्स्ट है, है कोई का नहीं, सरा, ये आप स्टई रेक्टिव इंग्लिश ये पुलिटिकल साइंस और जोग्रफी, पुलिटिकल साइंस और जोग्रफी की हुई है, तीन साल है, तो आपका SST बन गया, हाँ, थ्री साल गरेजुएशन, माई इस्टे टीचिंग सब अब not have done post graduation, कोई बात नहीं, आपने इच्छा होगी क्या आपने करना है, अगर आप, ये तो पक्काल हो ना आप, SST आपको पक्काल हो, major subject, minor है, कुछ भी है, SST आपका major हो गया, और minor elective ही लो, English ही लो, अगर MA English कर लेते हो, तो बिना कोई additional B.Ed का दिये होए, आप PGT के eligible बन जाते हो, English के, हाना, SST का TGT के लिए ही रहेगा, तो MA आप बाद में सोच के, पूछ के मेरे से कर सकते हो, अगर guidance चाहिए, हाना, Sir, official answer की according to 82 number बन रहे है हूं, marks cut तना होंगे, जे कोई marks वद सक्दा है, SC category 82, safe है, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, no problem, Sir, मेरे पास B.A.A. म maths, economics और elective English subject है, अब B.A. के लिए best combination क्या है, ये रहा, आपका maths, economics and elective English, ये English को जरूर लो और maths को जरूर लो, ये better है, economics इसके लिए कह रहा हूं, कि economics की आपको MA economics करके, फिर PGT के लिए बनोंगे, और फिर job number of job, यो है, कम होगी, that is why इसको prefer कर लो, ये TGT दोनों के लिए eligible ह job number ज्यादा होंगे, sir I have studied elective Hindi political science and history, ठीक है, for three year graduation and two general subject prep for government job, तो three year history और ये आपने पढ़ा हुआ है, SST ही आपका TGT के लिए best है, और हिंदी भी आपका TGT के लिए best है, SST ही हिंदी आपका combination बन गया, अगर आप MA हिंदी कर लेते हो, MA हिंदी, तो PGT के लिए भी eligible बन जाते हो, easy है, yes, यह हो गया, खतम, मेरे B.H.